हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन का जो 5G network है उसे आप एक्टिवेट कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो का हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो 5G network होता है उसे इनेबल करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको ना ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा ऊपर की साइड में कनेक्शन का, कनेक्शन पे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अंदर आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन मिल जाता है मोबाइल नेटवर्क का, मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ना ये ऑप्शन मिलता है नेटवर्क मोड का, नेटवर्क मोड पे टैप कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जो है ना पेज आएगा, इसमें देखिए मेरा यहाँ पर जो है ना थ्री जी के सामने ये टिक मार्क लगा हुआ है। तो आपको करना क्या है, ये जो आपका 5G होता है ना, 5G पे आपको टिक मार्क लगाना है, यानी कि 5G को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आपका यहाँ पर जो है ना नेटवर्क मोड के नीचे 5G लिखा हुआ आ जाएगा इस तरीके से। तो इस तरीके से आप जो है ना अपने मोबाइल फोन में 5G network को जो है एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है फिर भी अगर आपका ये, अ, 5G network activate नहीं हो रहा तो आपको मैं कुछ और भी सॉल्यूशन बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका एक पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का बटन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है। हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व, सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे ना सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। आपका जो है ये वाला पेज आएगा, इसमें डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे, इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपके फोन में, फोन में जो 5G network जो एक्टिवेट नहीं हो रहा है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके मोबाइल फोन का जो 5G network है ना ये आपका एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है।